नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और बेहतरीन एंड अमेजिंग वीडियो में स्वागत है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही खतरनाक जानकारी बताने वाला हूं और वो वाली जानकारी है तीन फ्री इमोट के बारे में जो कि हमें मिलने वाले हैं। और वो कैसे, जैसे कि आपको पता होगा आप लोग रैंक पर जाते होंगे, जैसे आप लोग हीरोइक पर जाते होंगे तो हम सभी को यह वाला इमोट मिलता है जिसका नाम है B R rank heroic emote. जैसे मास्टर पर जाते हैं B R rank master emote मिलता है। और आप लोग तो बहुत समझदार हो तो आपको ये भी पता होगा कि सी एस रैंक में भी हीरोइक और मास्टर जाने पर दो इमोट फ्री में मिलते हैं। इस टाइप से ओवरऑल हमें रैंक गेम खेलने के लिए चार इमोट मिलते हैं। लेकिन OB41 UPDATE के बाद में ये देखो गरेना फ्री फायर ने दो नई रैंक डिजाइन किया है, जिनमें पहली है इलाइट हीरोइक और elite master. Same to same CS में भी ऐसा ही है। तो इन रैंक पर जाने पर गरेना फ्री फायर ने इस OB41 UPDATE के दौरान तीन नए इमोट डिजाइन किया है, जिनमें पहला इमोट है रैंक ग्रैंड मास्टर सीएस, दूसरा है रैंकिंग ग्रैंड मास्टर और तीसरा है ऑनरेबल मेंशन। तो ये इमोट कैसे मिलेंगे, कैसे हैं, इस वीडियो के जस्ट थोड़े आगे में अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड हाँ यार, अब मैं आपको OB41 UPDATE के एडवांस सर्वर की बहुत सारी जानकारी बताने वाला हूं जो कि OB41 UPDATE में इंप्लीमेंट होने वाली है, तो ध्यान से सुनिएगा। और हाँ, जिनके पास भी एडवांस सर्वर का एपीके नहीं है, इस वीडियो को थोड़ा आगे देखो, मैं आपको link देने वाला हूं, आप लोग डाउनलोड करके मजे ले सकते हो। तो देखो, जैसे आप लोग OB41 UPDATE आएगा ना 10 अगस्त को, जैसे गेम ओपन करोगे, सबसे पहले आपको टू स्टेप एज वेरिफिकेशन आएगा, जिसमें आपको ये पूछा जाएगा कि आपकी एज अठारह से कम है या फिर ऊपर है। अगर आप लोग अठारह या फिर ऊपर के हो, इस पर क्लिक करते हो तो आप लोग आगे बढ़ जाओगे। लेकिन अगर आपने बिलो 18 पर क्लिक किए तो आप लोगों को अपने पेरेंट्स का मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आएगा और वेरिफिकेशन कोड डालने का ऑप्शन आएगा। तो ध्यान से आप लोग बिलो 18 पर ही क्लिक करना, अगर आपने अंडर 18 पर क्लिक किए तो आप लोगों को वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। अच्छा तो यार अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि गेम के इंटरफेस में क्या क्या चेंजेस होने वाला है। तो राइट साइड के कॉर्नर पर ये देखो आपकी बैटरी कितनी है, अगर आप लोग वाईफाई से कनेक्ट करके रखोगे तो यहाँ पर दिखाएगा। और यहाँ पर कैरेक्टर लिखा रहता था ना, तो कैरेक्टर की जगह प्रीसेट लिखा रहेगा। तो हम लोग प्रीसेट पर चलते हैं, कैरेक्टर पर चलते हैं। तो हमारे गेम में नई कैरेक्टर आने वाली है जिसका नाम है सूजी। इसकी एबिलिटी का नाम है मनी मार्क, क्योंकि इसमें आपको मनी मिलने वाले हैं। कैसे मिलेंगे, तो जैसे आप लोग गेम में इस वाली कैरेक्टर की एबिलिटी को लेकर के खेलोगे, इनेमी के सर के ऊपर एक मार्क आएगा। अगर आप उस इनेमी को सक्सेसफुली मार दोगे तो आपको उसके लूट बॉक्स से हंड्रेड कॉइन मिलेंगे, जिसका यूज आप लोग वेंडिंग मशीन वगैरह में कर सकते हो। इसके बाद जो चेंजेस है वो बहुत खतरनाक है, क्योंकि जैसे आप लोग अपने प्रोफाइल पर जाओगे अपडेट के बाद में आपको लेफ्ट साइड के नीचे रिसेंट विजिटर्स करके एक न्यू ऑप्शन देखने मिलेगा, जहां पर लिखा रहेगा कि आपने जब से आईडी बनाया है, मतलब कि जब से ये वाला अपडेट आया है तब से कितने विजिटर्स, कितने बंदों ने आप लोगों की ये वाली प्रोफाइल देखा है और कितने बंदे आज के दिन आए हैं, जिससे आप लोगों को जो स्टॉक करेगा उसके बारे में भी पता चल जाएगा। एंड इसके बाद जो अगला चेंजेस है वो है स्टोर में। पहले राइट साइड में सारी चीजें रहती थी, अब लेफ्ट साइड में रहेगी। और ये देखो स्टोर वाले आइकॉन के बाजू में गिफ्ट वाला आइकॉन है, जहां से आप लोग अपने फ्रेंड को कुछ भी गिफ्ट सेंड कर सकते हो। इतना ही नहीं, बहुत सारे चेंजेस होने वाले हैं, जैसे कि डाउनलोड सेंटर में चेंजेस होने वाला है, बरमुडा मैप में चेंजेस होने वाला है। और अगर आपको एडवांस सर्वर का एपीके चाहिए तो इसी वीडियो में थोड़े आगे में देखो आप लोगों को मिलने वाला है।
चल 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 चल।
गाड़ी स्टार्ट कर।
हाँ तो यार अब मैं आपको बहुत ही डिमांडिंग इवेंट और उसके इंटरफेस के बारे में बताने वाला हूँ कि इस इवेंट को कैसे कंप्लीट करना है, क्योंकि 21 जुलाई से लेकर के 3 अगस्त के बीच में हमारे गेम में बहुत ही खतरनाक वाला NewEvent आने वाला है जिसका नाम है बनी अपग्रेड। और इस वाले बनी इवेंट में हम लोगों को लाइटनिंग बनी बंडल मिलेगा, एक्सक्लूसिव आइटम में पिन की स्किन, अवतार और बैनर मिलेगा। सो ये वाले रिवॉर्ड को लेने के लिए हम लोगों के पास सबसे पहले नॉर्मल वाला बनी बंडल होना चाहिए, क्योंकि इस वाले इवेंट को जैसे हम लोग ओपन करेंगे यहाँ पर लिखा आएगा welcome on the bunny warrior to start upgrading. तो अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन तो आया ही होगा कि जिसके पास भी नॉर्मल वाला बनी वॉरियर बंडल नहीं है उनका क्या होगा, उनको लाइटनिंग बनी बंडल कैसे मिलेगा। तो देखो जैसे ये वाला इवेंट आएगा, इसी इवेंट में जिनके पास भी नॉर्मल वाला बनी वॉरियर बंडल नहीं है, इस वाले बनी बंडल को निकालने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन रहेगा। जैसे निकालेंगे वहां पर लिखा आ जाएगा congratulation you can start upgrading your bunny warrior. उसके बाद हमको बनी बंडल को अपग्रेड करने का मिशन दिया जाएगा। अब वो वाले मिशन फ्री के भी हो सकते हैं, पेड भी हो सकते हैं, लेकिन जैसे ही मिशन कंप्लीट करेंगे उसके बाद में हमारा नॉर्मल वाला बनी बंडल और ब्लैक बनी बंडल दोनों मिलेंगे और बन जाएगा ये वाला ब्लैक वाला बनी बंडल। और एक्स्ट्रा रिवार्ड में हम लोगों को ये वाला पिन का स्किन, अवतार, बैनर मिलेंगे। अब देखते हैं 21 जुलाई को ये वाला इवेंट हमारे गेम में आने वाला है। एक और बार कंप्लीट करके मैं आपको बता दूंगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
एंड यार अब मैं आपको जो बताने वाला हूँ ना बहुत ही मजेदार चीज है, क्योंकि इस OB41 UPDATE के दौरान गरेना फ्री फायर वाले डेमोन स्लेयर एनिमे के साथ कोलेब्रेशन करने वाले हैं। तो जो भी एनिमे लवर होगा इस वीडियो को लाइक कर दो। लेकिन सच में यार मेरे को एनिमे के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं पता था, क्योंकि मैं तो एनिमे देखता ही नहीं हूँ, कहाँ से देखूंगा भाई, मेरे को टाइम ही नहीं मिलता, मैं तो आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ। लेकिन मेरे को इतना जरूर पता है कि इस कोलेब्रेशन के दौरान हमारे गेम में 3 नए बंडल आने वाले हैं। पहले बंडल का नाम है तंजीरो चाम, दूसरे बंडल का नाम है जेनित्सु चाम, तीसरे बंडल का नाम है नेजुको चाम। और आपको ये तो पता ही होगा कि OB41 का अपडेट 10 अगस्त को आने वाला है और 15 अगस्त को है हमारा Independence Day. So Independence Day special Garena Free Fire एक स्पेशल वाला इवेंट डिजाइन करने वाला है, जिसमें एक बंडल फ्री में मिलने वाला है और कुछ टोकन भी मिलने वाली है। ऐसी कुछ डिटेल निकल कर आई है, सो मैंने आपको बता दिया। तो I hope आप लोगों को ये वाली जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट अपडेट की ओर।
वाह क्या सीन है।
एंड यार अब आता है इस वीडियो का सबसे मजेदार वाला पार्ट, क्योंकि अब आपके मूड को फ्रेश करने के लिए मैं ला रहा हूं फ्री फायर से रिलेटेड एक गजब और आपके दिल को छू जाने वाली मीम।
चलो चलो चलो।
तो कल मैंने आपको ये वाली मीम दिखाया था ना कि कैसे पबजी में इंडिया का लड़का पाकिस्तान की लड़की मिले, शादी हो गई। तो इसी मीम से रिलेटेड अभी आगे आने वाली मीम फ्री फायर की है, जो आपके लिए बहुत ही मजेदार होने वाली है।
चलिए शुरू करते हैं।
क्या नाम है तुम्हारा?
मोहन ठा मोहन मीना।
मोहन मीना, ये जो सचिन ने किया है सही किया है?
बिल्कुल सही।
हाँ, ये पबजी खेल खेल के जो वहां के पाकिस्तान की लड़की को यहाँ पे लेके आए हैं, सही हुआ है?
सही।
भाभी को देखने गए?
हाँ।
हाँ? तुम ऐसा कुछ करोगे?
ये तो ये तो लेकर आया है पबजी से, मैं लगाऊंगा फ्री फायर से।
अच्छा।
मूवमेंट है भी मूवमेंट है। देख रहे हो बंदे की डेयरिंग, बंदा बोल रहा है कि फ्री फायर से बंदी लेकर के आएगा। आप लोगों में है इतना कॉन्फिडेंस? बताओ बताओ। मेरे में तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि गेम की लड़कियां बड़ी खतरनाक होती है यार। बाकी ये वाला वीडियो देख करके मेरे को बहुत हंसी आई। I hope आप लोगों को मजा आया होगा। तो वीडियो में थोड़ा और आगे बढ़े उसके पहले आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछूं, आप लोगों ने इस वीडियो में जो लाइक किया वो कौन से नंबर का लाइक है कमेंट बॉक्स में बता देना। और जिनने भी अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक करो और कमेंट में बताओ कि कौन से नंबर का लाइक है। बाय the way like जरूर कर देना यार, क्योंकि वीडियो को बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत लगी है। और अगर चैनल पर नए होंगे तो इसी अमेजिंग और प्यारी सी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए वीडियो में हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ते हैं।
Please like, share and subscribe my video, guys.
And यार अब मैं आपको बता देता हूँ आज का टू नाइट अपडेट। तो ये देखो 20 से लेके 25 जुलाई तक हमारे गेम में टीम अप चैलेंज करके NewEvent आने वाला है, जिसमें गेम खेलने पर हम सभी को एन नाइन फोर गन की लेजेंडरी गन की स्किन मिलेगी और मेल का और फीमेल के हेड में से कोई हेड की स्किन मिलेगी और ये वाले पैरासूट की स्किन मिलने वाली है। तो ये वाला इवेंट आज रात हमारे गेम में आने वाला है।
लेकिन एक सेकंड।
हाँ तो यार अब मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि एडवांस सर्वर का एपीके आप लोगों को कैसे मिलेगा, आप लोग अपने मोबाइल में एडवांस सर्वर का कैसे मजे ले सकते हो। तो एपीके मैं ही आप लोगों को देने वाला हूँ और वो आपको कैसे मिलेगा उसके लिए आप लोग कमेंट बॉक्स में जाइए, मेरा आपको तीसरा चैनल क्रिएशन एक्स्ट्रा की link मिल जाएगी, उसे सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि जैसे ये वाला वीडियो मैं यूट्यूब पर डालूंगा उसके बाद क्रिएशन एक्स्ट्रा चैनल पर लाइव आऊंगा और लाइव के दौरान जो चैट रहेगा ना उसी में मैं आपको link दे दूंगा डाउनलोड करने की, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लेना। और एडवांस सर्वर में क्या क्या नया है वो भी मैं आपको डायरेक्टली बता दूंगा, तो आप लोग जाकर के चेक भी कर लेना। तो जल्दी से जाओ और सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि वहां पर मैं अभी लाइव आने वाला हूं और एपीके आप लोगों को देने वाला हूं। हाँ तो यार अब मैं आपको बताने वाला हूँ वो तीन इमोट के बारे में। तो उन तीनों इमोट का नाम तो इस वीडियो के शुरू में ही मैं आपको बता दिया, अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि मिलेंगे कैसे। तो जैसे आप लोग रैंक पर जाओगे तो ये देखो अभी यहाँ पर ये एडवांस सर्वर ही है। तो एडवांस सर्वर में ये देखो नई रैंक आने वाली है इलाइट हीरोइक की, तो इसमें हमको न्यू टी शर्ट मिलेगी। और जैसे हम लोग इलाइट मास्टर पर जाएंगे हम लोगों को एक इमोट मिलेगा। हालांकि यहाँ पर अभी इमोट ऐड नहीं हुआ है क्योंकि ये एडवांस सर्वर है, लेकिन जैसे मेन अपडेट आ जाएगा ऐड हो जाएगा। वैसे ही जैसे सी एस रैंक पर जाओगे, व्यू ऑल पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये देखो जैसे मैं यहाँ पर देखो इलाइट हीरोइक पर जाऊंगा, यहाँ पर आपको नई जर्सी देखने मिलेगी लेकिन इमोट नहीं मिलेगा। लेकिन जैसे आप लोग इलाइट मास्टर पर जाओगे, ये ग्रैंड मास्टर के पहले वाली रैंक है, तो यहाँ पर आप लोगों को इमोट मिलेगा। सो इस टाइप से ये अपडेट आने वाला है। जैसे इमोट का व्यू निकल कर आ जाएगा, जैसे इमोट की फाइल मुझे मिल जाएगी, मैं आप लोगों को बता दूंगा कि इमोट कैसा होने वाला है। बाकी I hope आप लोगों को इस वीडियो की जानकारी अच्छी लगी होगी और जल्दी से जाओ क्रिएशन एक्स्ट्रा चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल जरूर रखिएगा।